अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज जैसा कि हम डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट मटेरियल के बारे में पढ़ चुके हैं कि उसके लिए ज़रूरी है कि जो भी आप मटेरियल चूज़ करने जा रहे हैं बच्चों के लिए, चाहे वो एक्टिविटी के लिए हो, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट का मटेरियल हो, स्पेसिफिकली अगर वो किताबें हैं, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक बुक्स हैं या प्रिंट हैं, उनको बच्चों की एज के मुताबिक होना चाहिए। अब एज के मुताबिक सिर्फ मेंटल एज ही नहीं है या साइकोलॉजिकल कॉग्निटिव एज ही नहीं है, बल्कि उसके अंदर ये चीज़ भी आती है कि वो इस किस्म के उस बुक के अंदर फ़ीचर्स हों जो बच्चे अपनी फ़िज़िकल जो उनके एस्पेक्ट हैं उसके मुताबिक उसको हैंडल कर सकें। और क्या होगा अगर उनकी कोई इंडिविजुअल नीड है, क्या इंडिविजुअलाइज्ड या कोई पर्सनलाइज्ड फीचर्स हैं बच्चों के, उसके मुताबिक टीचर्स को चाहिए कि वो किताबें चूज़ करें बच्चों के कल्चर से और उनके जो सोशल एस्पेक्ट हैं वो किताबें उनसे मैच होती हों, ताकि उन किताबों में जो भी वो पढ़ने जा रहे हैं वो उन्हें समझ आए। आप बड़े बच्चों को मल्टीपल चीज़ें समझ आ सकती हैं, छोटे बच्चों को हम आसान चीज़ों से लेके चलते हैं। तो जितनी चीज़ें उनकी अपनी रियल लाइफ के करीब होती हैं उतना उनके लिए उन चीज़ों को समझना और फिर अपनी अटेंशन को और इंटरेस्ट को कायम रखना आसान होता है। जब आप इलेक्ट्रॉनिक बुक्स उनके लिए लेने जा रहे हैं तो डेफिनेटली उसका भी कोई ना कोई क्राइटेरिया मौजूद होगा जो कि हमें जॉन बस की एक रिसर्च स्टडी में मिलता है। वो ये बताता है कि अच्छी बुक्स के अंदर कुछ फ़ीचर्स मौजूद होते हैं। अगर टीचर्स को ये पता हो कि वो फ़ीचर्स क्या हैं और वो उस बुक को प्रॉपरली स्टडी कर लें और उन ई बुक्स के फ़ीचर को देख लें, तो वो बुक्स बहुत ही इफ़ेक्टिव हो सकती हैं बच्चों की इमर्जन लर्निंग लिटरेसी स्किल्स के ऊपर। डेफिनेटली uh, हम हर चीज़ को असेस कर सकते हैं और देख सकते हैं कि उसकी क्वालिटी क्या है, तो वो क्राइटेरिया हमारे सामने है, हम उसको पढ़ते हैं। पहली चीज़ ये आती है कि इस किताब के अंदर क्योंकि वो ई बुक है तो उसके अंदर फ़ीचर्स जो हैं इंटरेक्टिव फ़ीचर्स मौजूद होंगे। अब वो जितने भी फ़ीचर्स हैं, चाहे वो इंटरेक्टिव हैं, चाहे वो टेक्स्ट से रिलेटेड हैं, इलस्ट्रेशन से रिलेटेड हैं या बाकी चीज़ों से रिलेटेड हैं, वो बच्चों की उम्र के मुताबिक होने चाहिए। क्योंकि बच्चे उसे मैनिपुलेट भी कर रहे हैं तो वो उनकी फ़िज़िकल एज के भी मुताबिक होने चाहिए, ताकि बच्चे आराम से और फ्लेक्सिबिलिटी के साथ और इंडिपेंडेंस के साथ जो है वो इन फीचर्स को इस्तेमाल कर सकें। अब अगर हम सिर्फ कहानी ही ले लें कि किस किस्म की कहानी होनी चाहिए, तो कहानी का प्लॉट ऑफ कोर्स सिंपल होना चाहिए, उसमें ऐसे करेक्टर्स होने चाहिए, उनके एक्शन ऐसे होने चाहिए जो बच्चे की ज़िंदगी से उसके इंटरेस्ट से रिलेट करें, ताकि बच्चा उस कहानी को आगे स्क्रॉल करे और पढ़ता जाए। उसके अंदर जो डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं, मिसाल के तौर पर उसकी सेटिंग है, करेक्टर्स हैं, उसकी बिगिनिंग है, उसका एंड है, उसमें जो भी एडवेंचर पे बच्चा जा रहा है या प्रॉब्लम फेस कर रहा है, उस प्रॉब्लम को कैसे उसका सोल्यूशन निकाल रहा है, वो तमाम भी बच्चों के इंटरेस्ट, उनकी मेंटल एज और उनकी इमोशनल एज के मुताबिक होने चाहिए। आ, उसके अलावा वोकेबलरी, क्योंकि एक बहुत अहम एस्पेक्ट है कहानी का, वो भी आ, जब हमारी ई बुक्स में है तो हम उसको भी देखते हैं कि जो हम कहानी सेलेक्ट करने जा रहे हैं उसकी वोकेबलरी सिंपल हो, एज के मुताबिक हो, जो ग्रामेटिकल कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं, टर्म्स हैं, वो सिंपल हों, आ, जो राइटिंग का स्टाइल है या जिस तरीके से टेक्स्ट को अरेंज किया गया है वो ऐसा हो कि वो पढ़ा जा सकता हो और बच्चे उसको ईज़िली पढ़ सकें।
उसके अलावा जो फीचर्स हैं, जो आप इंटरेक्टिव फीचर्स की बात करते हैं, वो ऐसे होने चाहिए जो बच्चे इंडिपेंडेंटली इस्तेमाल कर लें, उन्हें बार बार एडल्ट की या किसी और की मदद की ज़रूरत ना पड़े। आ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि वो जितनी भी फीचर्स हैं और जो भी बुक का कंटेंट है, उसका बुनियादी मकसद ये होना चाहिए कि वो लर्निंग में इंगेज कर रहा है बच्चों को। और कौन सी लर्निंग में? इमर्जेंट लिटरेसी स्किल्स के लर्निंग में, जिसमें उसकी लैंग्वेज डेवलपमेंट हो। लैंग्वेज डेवलपमेंट होगी तो ओरल रीडिंग के फ़ीचर्स किताब के अंदर भी मौजूद होते हैं कई दफ़ा, और उसके अलावा टीचर्स और पेरेंट्स जिस तरह हैं वो भी उस मटेरियल को पढ़ सकें ईजी तरीके से बच्चों के साथ। हाईलाइटिंग का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फ़ीचर है। आ, जैसे कि स्टडीज़ में देखा गया है कि जब टीचर्स हाईलाइट कर देते हैं किसी चीज़ को, वर्ड्स को, इंपॉर्टेंट वर्ड्स को, टर्मिनोलॉजीज़ को, तो बच्चों ने बड़ी आसानी से सीखते हैं और बार बार उसको पिन पॉइंट कर सकते हैं, बार बार ढूंढ लेते हैं कि ये है वो वर्ड, इसका ये है मानी। तो अगर ये फ़ीचर मौजूद हो हमारी ई बुक के अंदर तो उसको भी बच्चों के लिए बार बार रिकॉल करना, बार बार रिपीट करना, बार बार वहाँ जाना आसान हो जाता है, उसको ढूंढना आसान हो जाता है। हॉट स्पॉट एक की फ़ीचर है हमारी किताबों का। हॉट स्पॉट के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये आती है कि हॉट स्पॉट की जो फंक्शन है या जो उसके मोड्स हैं स्पेशली गेम्स के, वो रीडिंग, स्टोरी रीडिंग के अंदर मौजूद नहीं होने चाहिए, उनको अलग से होना चाहिए कि अगर बच्चा गलती से किसी हॉट स्पॉट को हाथ लगा दे तो पता चले रीडिंग रुक जाए और गेम शुरू हो जाए। और डेफिनेटली जो भी आपके हॉट स्पॉट के फंक्शन है वो जो टेक्स्ट दिया हुआ है वो उससे रिलेट करना चाहिए। उसका मकसद ये है हॉट स्पॉट का आपकी स्टोरी के अंदर कि वो चीज़ें जो स्टोरी में आपको डायरेक्टली समझ नहीं आ रही, हॉट स्पॉट उनको आपको समझने में ज़्यादा बेहतर तरीके से मदद करता है। तो वो फीचर्स जो कंटेंट के साथ रिलेटेड होते हैं, बच्चों की ना सिर्फ उन फीचर्स की वजह से वोकैबुलरी बहुत इंप्रूव होती है, बल्कि कहानी की कॉम्प्रिहेंशन भी बहुत इंप्रूव होती है। Last but not the least, dictionaries. बच्चों की अगर स्टोरी बुक्स में डिक्शनरीज हों तो किस किस्म की ऑप्शंस उसके अंदर मौजूद हो सकती हैं, मल्टीपल ऑप्शंस हो सकती हैं। कई डिक्शनरीज ऐसी होती हैं कि बच्चे क्लिक करते हैं और आ, उसके अंदर साउंड होता है और वो डिक्शनरी बताती है आपको टेक्स्ट अलाउड के अंदर कि ये वर्ड ऐसे प्रोनाउंस किया जाता है और इसके साथ रिलेटेड चैलेंजिंग वर्ड्स क्या हैं, इनके सिमिलर वर्ड्स क्या हैं, और उसके साथ आप टाइप कर सकते हैं या रिटन वर्ड्स जो हैं उसकी फॉर्म में आपके सामने प्रोनाउंसिएशन आ जाती है, उसकी सपोर्टिंग इमेजेस वगैरह आ जाते हैं। डेफिनेटली अगर डिक्शनरी के ये फीचर्स मौजूद हों तो बच्चों की स्टोरी कॉम्प्रिहेंशन क्यों बेहतर नहीं होगी और उनको क्यों बेहतर कहानी समझ नहीं आएगी।